हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो हरियाणा सरकार के द्वारा की गई है बड़ी घोषणा, पशुपालकों को दिया है तोहफा, मिलेंगे एक लाख साठ हज़ार रुपये सीधे खाते में। जानेंगे क्या है पूरी बड़ी अपडेट, क्या है हरियाणा सरकार की बड़ी घोषणा, बड़ी खबर है, बड़ी खुशखबरी है। अगर आप रोज़ हरियाणा की ताज़ा खबरें सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अभी आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो हरियाणा सरकार का पशुपालकों को दिया है तोहफा, किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर दी जाएगी आर्थिक सहायता। तो हरियाणा सरकार में वही पशुपालकों के लिए खुशखबरी है। अब किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर अब पशुपालकों को पशुपालन में सहयोग के रूप में बैंक से आर्थिक सहायता दिलवाई जाएगी। इस योजना के तहत पशुपालन विभाग दुधारू पशुओं के लिए एक लाख साठ हज़ार रुपये तक के ऋण पर बैंक से दिलवाएगा। बता दें कि कई पशुपालक आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं और वे अपने पशुओं का पालन पोषण करने में असमर्थ होने पर पशुओं को बेच देते हैं। ऐसे पशुपालक किसानों के लिए प्रदेश सरकार ने आर्थिक सहायता प्रदान करने के मकसद से यह योजना शुरू की है। इस योजना के तहत जरूरतमंद पशुपालक किसान बैंक से पशुओं पर ऋण ले सकते हैं ताकि वह अपने पशुओं का ठीक ढंग से पालन पोषण कर सके। तो ये बड़ी खबर है। तो ये है कैथल ज़िले के अब तक पाँच सौ चौवन पशुपालक यहाँ पर आवेदन कर चुके हैं। सभी आवेदनों की जांच करने के बाद विभाग ने आवेदकों को बैंकों के पास भेज दिया है। बैंकों की तरफ से ऋण दिया जाएगा। जनरल श्रेणी वाले एक पशुपालक को दो दुधारू पशुओं पर एक लाख साठ हज़ार रुपये ऋण मिलेगा। इसमें से चालीस हज़ार रुपये की छूट पशुपालन विभाग यहाँ पर पशुपालक को देगा। इसके बाद पशुपालक को एक लाख साठ, माफ़ करें, एक लाख बीस हज़ार रुपये देने होंगे और बैंक की तरफ से ये ऋण दिया जाएगा। वहीं अनुसूचित जाति के लिए एक पशुपालक के लिए दुधारू पशुओं के लिए दो पशुओं के लिए एक लाख साठ हज़ार, इसमें से आपको अस्सी हज़ार रुपये भरने होंगे और पंद्रह भेड़ व एक मेंढा पर अंठानवे हज़ार रुपये ऋण मिलेगा। इसमें से नवासी हज़ार रुपये माफ़ हो जाएंगे। योजना की नोडल अधिकारी सुरेंद्र नैन ने बताया कि पाँच सौ चौवन आवेदन पशुपालकों ने किए हैं। सभी आवेदनों को बैंक के पास भेज दिया गया है। बैंक की तरफ से ऋण उपलब्ध कराया जाएगा, यानी कि दिया जाएगा। ये बड़ी खुशखबरी है। आप भी यहाँ पर अगर हरियाणा के वासी हैं, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। इस वीडियो में इतनी जानकारी, धन्यवाद।